Hello My Friends, Welcome To My Channel, Industrial Tech Guide तो आज हम लोग बात करते हैं Tank Volume Calculation के बारे में जी हाँ, तो Tank Volume जो है, यह हमें किसमें लेना है? Measurement वो Fit में लेना है, क्यों? तो हमको जो Measurement निकालना है, वो QEC Fit में ही निकालना है तो जैसे हमने ले लिया, टैंक का Length हो गया 7 feet वेट हो गया उसका 5 फिट और उसका हाइट हो गया 4 फिट तो यह जो है कल्कुलेशन इसका यह आता है 140 क्यूबिक फिट तो जैसे की एक क्यूबिक फिट आपका होता है 28.317 तो इसको मल्टिप्लाइ करेंगे हम जो 140 इंटू 28.317 पे तो यह हमारा जो टैंक का आप वोल्यूम निकल के आएगा वो है 3964 लीटर तो 3964 लीटर जो वोल्यूम क्यलकुलेशन होके आया तो वो है आपका जो टैंक का हाइट और हाँ एक चीज यह है तो जैसे कि आप अगर देखेंगे कि टैंक में पहले आप कोई डेप्ट गेज में देख लेंगे कि टैंक में कितना वोल्यूम है तो जितना वोल्यूम टैंक में होगा उस हिसाब से आपको जो हाइट रखना है वो आप वो हाइट को रखेंगे तो चलिए आज का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद बने रहिए मेरे साथ और जाने से पहले चैनल को लाइक करें सेर करें और सब्सक करें